अगर आपके बस OnePlus Note 2T है या सी E2 है कोई भी फोन है तो यहां पे आप Split Screen का यूज कैसे कर सकते हैं अपनी स्क्रीन को आप दो अप्लिकेशन एक साथ यूज कैसे करके देख सकते हैं जैसे कि एक जगह अगर आप Facebook चलाते हैं यूट्यूब चलाते हैं तो इसके लिए आप यहां पे इसको पहले ओपन कर लेंगे अप्लिकेशन को और यहां पे 3 राट पे जाएंगे आप स्प्लिटी स्क्रीन का ओप्शन देखने को मिलेगा आप इस पे क्लिक करके इस ऐसे बै यहां पे पुछ बाता है इसके लिए आपका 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 हट चुका है तो आप इस से में हम लगा लेते हैं तो इसको को लेंगे और ऐसे करके देखेंगे तो यहां पे एक साइड आपका Facebook या WhatsApp कुछ बी चला सकते हैं एक साइड आप आपने यूट्यूब पे गाने माने स्क्रीन आप का आप लिए कुछ पी चैटिंग वैटिंग सारी चीशे साथ में आप कर सकते है नुट struct बंडना और इससे करके देखेंगे तो यह स्टैप्स हो जाता है अब इस पे ना आप ऐसे करेंगे और इस ब्लिप करेंगे तो उपर की स्क्रीन नीचे र जाते नीचे नीचे डाउन करेंगे तो जैसे आपका Instagram support नहीं कर रहा है कोई भी जब यह छोटा है ना तो इसको आप ऐसे करके बढ़ा कर सकते है जिसको आप चोटा बड़ा करना चाहते हैं और ऐसे करके down करेंगे तो split screen आपका हट जाएगा बस आपको क्या करना है कि कोई application split करना है उसको open कर लेंगे minimize कर लेंगे टास्क बार में ऐसे करके खोल लेंगे three dot पर जाके split पर क्लिक कर देना है split हो गया है ऐसे करके हट जाएगा split screen का option अगर यहां पर missing है तो इसके लिए जाएंगे आप setting पर और यहां पर आपको special features वाले option पर क्लिक करना है यहां पर split screen है यह दो चीजे आपकी on होनी चाहिए तो आपको split screen की problem नहीं आएगी ठीक है इसको आप इस टाइप से यूज कर सकते हैं चले मिलते हैं आपको इक next वीडियो में तब तक के लिए इसकार